आज हमने बनाया है amla jam. दो तरह से बनाया है, चीनी वाला भी और गुड़ वाला भी। आप इसे बच्चों को दीजिए, रोटियाँ पराठा में लगा कर दे सकते हैं, ब्रेड में लगा कर दे सकते हैं, या ऐसे भी ये बच्चों को दीजिए। बच्चों को इस तरह से जैम बहुत पसंद आता है। इससे पहले भी मैंने चुकंदर के जैम की रेसिपी अपने चैनल पर अपलोड की थी, आप लोगों ने बहुत पसंद किया है उस रेसिपी को। इस रेसिपी को भी फुल वॉच करिए, सारी टिप्स मैंने दी है आगे वीडियो में किस तरह से इस जैम को आपको बनाकर तैयार करना है और कैसे इसे आप लंबे समय तक स्टोर करके रख सकते हैं। सारी टिप्स बताऊंगी आपको। आप पहली बार में ही बिल्कुल मार्केट जैसा amla jam घर पर बनाकर तैयार कर सकेंगे। हेलो दोस्तों, मैं Lata patel स्वागत करती हूँ आपका मेरे चैनल cook with Lata patel में। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। तो चलिए बनाते हैं amla jam. amla jam बनाने के लिए यहाँ देखिए हमने वन के जी आंवला ले लिया है, पका हुआ आंवला है। इसके कलर से आपको पता चल रहा होगा, हरा कलर नहीं है इसका, हल्का सा पीलापन आ गया है इसमें, मतलब कि आंवला पकने लगा है। इस तरह से पके हुए आंवले का आप कोई भी चीज़ बनाइए, ज़्यादा स्वादिष्ट बनता है, कसैला नहीं लगता है। तो सबसे पहले आंवलों को हमने अच्छी तरह से धो लिया है, पोंछ भी लिया है। अब हम आंवलों को स्टीम करेंगे। गैस पर हमने पानी उबलने के लिए रख दिया था, पानी में अच्छा उबाल आ चुका है। एक जालीदार थाली रख दिया हमने, इस पर ये सारे आंवले डाल लेंगे और हमें आंवलों को 10 से 12 मिनट के लिए स्टीम करना है। अच्छी तरह से पकाना है, जब तक कि इनकी कलियां अलग न हो जाए तब तक इन्हें पकाएंगे। इस तरह से आंवलों को स्टीम कर लेने से, भाप में पका लेने से इसके जितने भी पोषक तत्व हैं वो नष्ट नहीं होते हैं, बने रहते हैं। अगर आप आंवलों को उबालते हैं पानी में तो आंवले के सारे पोषक तत्व ख़त्म हो जाते हैं और फिर वो उतना फ़ायदेमंद नहीं होता है अगर आप कोई भी चीज़ आंवलों को पकाकर बनाते हैं, इसलिए इस बात का ध्यान रखना है। आप जब भी आंवले की कोई भी रेसिपी बना रहे हो तो आंवले को स्टीम कर लीजिए। तो लीजिए 10 से 12 मिनट हो चुके हैं, आंवला अच्छी तरह से स्टीम हो गया है, सारी इसकी कलियां अलग-अलग नज़र आने लगी हैं। तो अब इसे ठंडा होने देते हैं। देखिए आंवला अच्छी तरह से ठंडा हो गया है। तो अब हम सारी आंवलों की कलियों को निकाल लेते हैं। इसकी गुठलियाँ हम फेंक देंगे, पीछे जो बच जाता है उसे भी चाकू से इस तरह से निकाल लेना है। सारा पल्प आंवले का हम निकाल लेंगे और गुठलियों को अलग कर देंगे। स्टीम करने के बाद ये आसानी से निकल जाता है, इसकी जो कलियां हैं आसानी से अलग-अलग हो जाती हैं। तो लीजिए हमने सारे आंवले की कलियों को निकाल लिया है। सारे आंवले से हमने गुठलियाँ अलग कर दी और कलियाँ हमने निकाल कर ले ली हैं। अब एक मिक्सी का जार लेंगे और इसमें ये कलियाँ डाल लेना है और अब इसे पीस कर तैयार करना है। एकदम महीन पीसना हमें, थोड़ा पानी की ज़रूरत पड़ेगी इसमें, क्योंकि अगर आप इसी तरह से कलियों को पीसेंगे तो ये अच्छी तरह से पिस नहीं पाएगा, एकदम महीन नहीं पिस पाएगा, इसलिए थोड़ा सा पानी डालकर पीस लेते हैं इसे। हाँ, याद रखिए इसमें मोटे टुकड़े नहीं रहने चाहिए, जितना महीन हो सकता है उतना महीन हमें इसे पीस कर तैयार करना है।
तो लीजिए, हमने पीस कर तैयार कर लिया। एक बर्तन में सारा ही पेस्ट निकाल लेते हैं। देखिए, इस तरह से एकदम महीन पीसा है, इसमें कोई भी मोटे टुकड़े नहीं है। अगर आप महीन नहीं पीस रहे हैं तो फिर आपको उसे छान कर लेना पड़ेगा। अगर महीन नहीं पिस पाया है तो आप उसे छान लीजिए। तो लीजिए, सारा पेस्ट तैयार है। अब हम आधे से चीनी वाला जैम बनाएंगे और जो आधा पेस्ट है उससे हम गुड़ वाला जैम बनाएंगे। गैस पर एक पैन चढ़ा दिया है, इसमें ये पेस्ट डाल लेंगे। आंवला को जो हमने पीस कर तैयार किया था मिला लेते हैं और अब इसे पकाना है हमें। लगभग पाँच से छः मिनट पकने देते हैं इसे। देखिए, चलाते हुए हमने इसे पकाया है। अब इसमें बुलबुले उठना शुरू हो गए हैं। ये अच्छी तरह से गर्म हो चुका है। तो इसमें हम डालेंगे चीनी। हमने 500 ग्राम आंवले का पेस्ट लिया है, मतलब कि हमने वन के जी आंवला लिया था, जिसमें से हमने आधा पेस्ट लिया है, मतलब कि 500 ग्राम। तो 500 ग्राम पेस्ट के लिए हमें 500 ग्राम ही चीनी लेना है बराबर मात्रा में। अब मिला लेते हैं इसे और चलाते हुए, लगातार चलाते हुए इसे पकाना है। चीनी डालने के बाद देखिए धीरे धीरे ये गीला होने लगा है। चीनी जैसे जैसे पिघल रही है, ये लिक्विड फॉर्म में आने लगा है। अब इसे लगातार चलाते रहना है, छोड़ना बिल्कुल नहीं है। अगर आप इसे छोड़कर चले जाएंगे तो ये तली में चिपक जाएगा, जल जाएगा और जैम का टेस्ट कड़वा हो जाएगा। देखिए पूरी तरह से चीनी मेल्ट हो चुकी है, पिघल चुकी है। ये मिक्सचर बहुत ज़्यादा गीला हो गया है। तो अब इसमें हम डाल देंगे, ये हमने दालचीनी के टुकड़े लिए हैं, इसे डाल लेते हैं। साथ में डालेंगे हमने तीन इलायची को थोड़ा कूट लिया है, मुंह इनका खोल दिया है, इन्हें डाल लेते हैं। बहुत अच्छा टेस्ट आता है दालचीनी का और इलायची का, खुशबू भी बहुत अच्छी आती है। आप जैम में ज़रूर डालिए और इस तरह से जब ये लिक्विड फॉर्म में आ जाए तभी डालिए, तभी दालचीनी और इलायची का फ्लेवर अच्छी तरह से जैम में आएगा। अब बस लगातार चलाते हुए इसे पकाएंगे। बीस से पच्चीस मिनट या पच्चीस से तीस मिनट भी लग सकते हैं इसे पकाने में। लो फ्लेम पर हमें इसे पका लेना है। तो लीजिए पूरे पच्चीस मिनट पकाया हमने इसे चीनी डालने के बाद। अब देखिए ये थिक हो गया है। अब हमें इसे चेक कर लेना है कि जैम अच्छी तरह से बना है या नहीं बना है। बहुत अच्छी शाइनिंग आ गई है, कैसे चमक रहा है ये जैम। देखिए इसे चेक करने के लिए इसे एक प्लेट पर लेंगे और प्लेट को हम तिरछा करेंगे। तिरछा करने पर ये बह नहीं रहा है, अपनी जगह से हिल नहीं रहा है, बिल्कुल स्टेबल है, मतलब कि जैम अच्छी तरह से बन चुका है। अब इसे और ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं है। अगर बहुत ज़्यादा पका देंगे तो ये बहुत ज़्यादा गाढ़ा हो जाएगा और वैसे भी ठंडा होने के बाद ये जमेगा, इसलिए बिल्कुल सही है। अभी ये जैम हमारा बनकर तैयार हो चुका है। तो अब इसे निकाल लेते हैं। एक बर्तन में इसे निकाल लेना है। देखिए सारा चीनी वाला जैम हमने एक बर्तन में निकाल लिया। अब हम सेम पैन में बाकी का बचा हुआ पेस्ट डालेंगे जो हमने आधा बचा कर रखा था। मिला लेते हैं इसे और इसे भी पाँच मिनट के लिए पकाना है। बस सेम प्रोसेस से हमें गुड़ वाला जैम भी बनाकर तैयार करना है, जैसा हमने चीनी वाला बनाकर तैयार किया है। बस चीनी की जगह हमें गुड़ डाल लेना है, बाकी प्रोसेस सेम ही रहेगी। तो बस ये गर्म हो चुका है, गुड़ डाल लेते हैं, इसमें मिला लेते हैं।
हाँ, जैम बनाते समय ना आप इस बात का ध्यान रखिए, जब ये गर्म हो जाता है और पकने लगता है तो बहुत ज़्यादा इसके छींटे आते हैं। आप गैस देखकर तो समझ ही पा रहे होंगे, देखिए क्या हालत हो गई है गैस की। इस तरह से इसके बहुत ज़्यादा छींटे आते हैं। तो कोशिश करिए कि आप इसे गहरे बर्तन में, गहरी कढ़ाई में बनाइए। हमने पैन लिया था और पैन में छींटे बहुत ज़्यादा आ रहे थे, तो इस बात का आप ध्यान रखिए। थोड़ा केयरफुली आप इसे पकाइए, चम्मच जब चला रहे हो तो थोड़ा सावधानी बरतिए। और हाँ, हमने ना 500 ग्राम आंवला का पेस्ट था तो 500 ग्राम ही, मतलब सेम ही मात्रा में हमने गुड़ भी लिया है। चीनी भी हमने सेम मात्रा में लिया था और गुड़ भी हमने सेम मात्रा में लिया है। तो बस अब डाल देंगे दालचीनी के टुकड़े और इलायची और इसे चलाते हुए फिर से हमें 20 से 25 मिनट पकाना है, जैसे हमने चीनी वाले जैम को बनाया था। छोटी-छोटी बातों का अगर आप ध्यान रखेंगे तो आप भी पहली बार में बहुत अच्छा जैम बनाकर तैयार कर सकते हैं। बस इसे गीला नहीं छोड़िए, लो फ्लेम पर पकाइए, लंबे समय तक आप इसे स्टोर करके रख पाएंगे। तो लीजिए, गुड़ डालने के बाद हमने इसे पूरे 25 मिनट पकाया है। अब ये थिक हो चुका है, चेक कर लेते हैं। देखिए ये बह नहीं रहा है, मतलब कि हमारा गुड़ वाला जैम भी बनकर तैयार हो चुका है। हाँ, इस स्टेज पर आप इसमें जब ये थोड़ा ठंडा हो जाए तो आप इसमें एक नींबू का रस मिला दीजिए। अगर आपको इसे लंबे समय तक स्टोर करके रखना है तो नींबू का रस इसमें प्रिजर्वेटिव का काम करता है और टेस्ट भी अच्छा आता है, लेकिन हम नहीं डाल रहे हैं, हमें बहुत ज़्यादा समय तक इसे स्टोर करके नहीं रखना है। अगर नींबू का रस डाल देंगे तो ये लंबे समय तक स्टोर करके रख सकते हैं आप। तो बस निकाल लेते हैं इसे भी। ये हमारा चीनी वाला amla jam और गुड़ वाला amla jam बनकर तैयार है। आप इसे बच्चों को दीजिए, बहुत ही गुणकारी होता है और बच्चों को ये बहुत पसंद भी आता है। रोटी, पराठा या फिर आप इसे ब्रेड में लगाकर या ऐसे भी दीजिए, बच्चे इसे बहुत पसंद से खाते हैं। इससे पहले भी मैंने आंवले की बहुत सारी रेसिपीज़ आपके साथ शेयर किया है। आंवला च्यवनप्राश, आंवला murabba, आंवला की मीठी candy. अगर आपने नहीं देखा है तो आप मेरे चैनल पर जाकर देख सकते हैं आंवला का लच्छा murabba. तो ज़रूर ट्राई करिएगा amla jam की इस रेसिपी को। और वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। तो मिलते हैं नए रेसिपी वीडियो में, तब तक के लिए नमस्ते।